राजा सोचने लगे अभी दोपहर का समय है। यकीनन बीरबल खाने के बाद सोने की तयारी में होगा। चलो आज उसकी बात को गलत साबित किया जाए। यह सोच कर उन्होंने एक सेवक को आदेश दिया की इसी वक्त बीरबल को दरबार में उपस्थित होने का संदेश दिया आती समझ गए। उन्होंने सेवक से कहा तुम थोड़ी देर रुको। मैं कपड़े बदल कर तुम्हारे साथ ही चलता हूँ। अंदर जाकर बीरबल ने अपने लिए एक तंग पजामा चुना। पजामा तंग था तो उसे पहनने के लिए उन्हें बिस्तर पर लेटना जी महाराज। जरूर लेटा था। ये सुनकर राजा को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने बीरबल से पूछा। इसका मतलब ये है कि तुमने मेरे आदेश का असम्मान किया। तुम उसी समय मेरे सामने क्यों उपस्थित नहीं हुए। इसके लिए मैं तुम्हें सजा दे बीरबल ने तुरंट जवाब दिया, महाराज। ये सच है कि मैं थोड़ी देर लेटा था, लेकिन मैंने आपके आदेश की अभेलना नहीं की है। आपको मुझ पर यकीन नहों तो आप सेवक से इस बारे में पूछ सकते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि मुझे इस तंग प हामते हुए हमारे द्वारा उठाया गया, एक कदम हमें अनेक मुसीबतों से बचा सकता है।